हालो दोस्तों, आज हम एक फेन रेगुलेटर और एक सीच का कनेक्शन करना सीखेंगे यहाँ हमारे पास में फेन रेगुलेटर है और यहाँ एक सीच अब हम इस पेन रेगुलेटर का एक वायर एस सीच के एक फेन के साथ में इस प्रू के साहता से टाइट कर देते हैं यहाँ हमारे पास में इनकमिंग लाइन की में केवल है और यहाँ फेन के वायर अब हम इसको इस सीच के साथ में जॉइन करेंगे इस में केवल का जो फेस वायर होता है इस सीच के साहत में लगा कर इसको उसकी जाहिता से टाइट कर देते हैं अब हम इस फेन का नोटल वायर और इनकमिंग लाइन के जो नोटल वायर है उन दोनों को उपस में जॉइन कर देते हैं अब फेन रेगुलेटर का जो इग वायर बचा हुआ है उसे जो फेन का दूसरा वायर है जो फेस वायर होता है उसके साथ में आपस में लाकर उसे जाइन कर देते हैं अब इन जाइन्टों पर आम इंसुलेशन टेप लगा देते हैं ताकि इनमें करेंटर का ख़तरा ना ही रहे है झाल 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 देखिए दोस्तों इस प्रकार आमारा यहां प्यानर गोलेटा रोड़ सीज का कनेक्शन कंप्लेट हो जाता है अगर दोस्तों आपको मेरा यहां वीडियो पसंद आया हो तो प्लेज मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर करना ना भूलिये दोस्तों अब हमें स्वीचोर रेगुलेटर को बन कर देते हैं किर दाकि षबन दक merch को ऑाल झाल झाम हो लो सलिक MR्य पढ हो आ हाल कि इस में माममने महा थें ऊव्यों चम्लेग आ नापको बनलों कि गित डल्रे पनलोंसे कि देनक्ट हो प्लोंसे कि सेज्वा हुऊistतों अव unle खमें